तो friends welcome to my channel Eduphile. आज की इस वीडियो में हम लोग carnot engine के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग इसके construction, working और derivation को स्टेप बाय स्टेप डिटेल में समझेंगे। साथ ही साथ carnot cycle किसे कहते हैं इसको भी जानेंगे। तो जैसा कि हम लोगों ने heat engine पढ़ा था, heat engine जो होता है वो कई टाइप का होता है, जैसे steam engine, petrol engine, diesel engine, ये मेन तीन टाइप के होते हैं। अब देखिए, अगर इफिशियंसी की बात करें, इफिशियंसी का मतलब ये होता है कि जब कोई इंजन हीट को लेता है और उसको वर्क में बदलता है। तो बात करें अगर ये 100% हीट को ले रहा है तो कितने परसेंट में वर्क को चेंज कर रहा है। तो स्टीम इंजन 16% एफिशिएंट होता है, मतलब ये 84% क्या कर देता है, वेस्ट कर देता है हीट को। पेट्रोल इंजन 26% ये भी वेस्ट करता है काफ़ी। डीजल इंजन 40%, यानी कि ये सब बहुत कम एफिशिएंट इंजन है, हीट को बहुत ज़्यादा वेस्ट करते हैं और वर्क कम करते हैं, तो इसीलिए ये लेस एफिशिएंट इंजन है। लेकिन carnot engine जो होता है उसको हम लोग मोस्ट एफिशिएंट इंजन कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? मोस्ट एफिशिएंट इंजन, जिसकी एफिशिएंसी होती है 70% के आसपास। और ये जो होता है ये पॉसिबल नहीं होता है, ये पॉसिबल ही नहीं है, बल्कि ये एक आइडियल केस है। तो बात करते हैं कि इसको पढ़ क्यों रहे हैं भाई, जब ये एक आइडियल केस है। आइडियल केस है तो इसको पढ़ इसलिए रहे हैं क्योंकि अगर हम इस तरीके से इंजन डिज़ाइन करेंगे तो हमें कुछ हद तक एफिशिएंसी ज़्यादा मिलेगी। 70 नहीं तो हो सकता है 45, 50, 60 के आसपास मिल सकता है। तो इसीलिए आइडियल केस को पढ़ना जरूरी होता है ताकि हम अच्छे से अच्छा इंजन बना सकें। जैसे कि हमारे सारे इंजन होते हैं वैसे और अच्छा इंजन हम बनाएं carnot engine की तरह। क्या 100% एफिशिएंसी हो सकता है किसी इंजन का? नहीं, not possible. जब 70% नहीं पॉसिबल है तो 100% कहाँ से पॉसिबल होगा। तो ये आपने जाना कुछ heat engine के बारे में। अब carnot engine क्या होता है इसको समझते हैं। तो जल्दी से हम लोग रिवाइज करते हैं heat engine. Heat engine में तीन चीजें होती हैं, सोर्स होता है, वर्किंग सब्सटेंस होता है, सिंक होता है। सोर्स मतलब जिससे हीट हम लेते हैं, सिंक मतलब जिसमें हम हीट को देते हैं, रिजेक्ट करते हैं, उसको हम कहते हैं। अब देखिए होता क्या है कि जैसे हमारा इंजन में क्या होता है, पिस्टन होता है, सिलेंडर होता है, आपको पता है पिस्टन सिलेंडर। तो वो क्या करता है कि हमारा जब पेट्रोल, जैसे बाइक के एग्जांपल है, तो बाइक में क्या होता है, पेट्रोल या डीजल जलता है तो हीट मिलता है इसको, आपके सिलेंडर और पिस्टन को। तो हीट जब इसको मिला तो अब ये वर्क करेगा, वर्क करेगा और क्यू वन अमाउंट में हीट जब इसने लिया तो वर्क भी करेगा और कुछ हीट को रिजेक्ट भी कर देगा। पूरे हीट से वर्क नहीं कर पाएगा बल्कि रिजेक्ट भी करेगा। और कितने अमाउंट में हीट रिजेक्ट करेगा, क्यू टू अमाउंट में। अगर ये हीट ना रिजेक्ट करे तो 100% हीट 100% वर्क में चेंज हो जाएगा, जो कि पॉसिबल ही नहीं है। हीट को ये रिजेक्ट जरूर करेगा सिंक में, सिंक मतलब एटमॉस्फेयर में रिजेक्ट कर देगा हीट को। आपने देखा होगा कार में, बाइक में हीट काफी ज्यादा रिजेक्ट भी होता है। तो इस तरीके से हमारा heat engine काम करता है। सोर्स जो होता है वो हॉट होता है, इस हॉट रिजर्वायर भी इसको हम कहते हैं। सिंक जो होता है वो कोल्ड होता है, इसको हम लोग कोल्ड रिजर्वायर कहते हैं। इसका टेम्परेचर टी वन होता है जो हायर टेम्परेचर होता है, सिंक का टेम्परेचर टी टू होता है जो लोअर टेम्परेचर होता है। इस तरीके से हमारा heat engine होता है। अब यहाँ पे heat engine में क्या होता है कि जो हमारा टी वन और टी टू है वो चेंज होता रहता है। कैसे क्यों चेंज होता रहता है? क्योंकि यहाँ पे देखिए क्यू वन अमाउंट में हीट दे रहा है तो टेम्परेचर चेंज होगा, क्यू टू अमाउंट में हीट को एब्जॉर्ब कर रहा है तो इसका भी टेम्परेचर चेंज होता रहता है। ये टी वन और टी टू फिक्स नहीं होते हैं। लेकिन अगर carnot engine की बात करें तो यहाँ पे क्या होगा, carnot engine जो होता है वो रिवर्सिबल heat engine होता है और इस ये दो टेम्परेचर के बीच में ही काम करेगा। पहला टेम्परेचर टी वन और टी टू, ये दोनों चेंज नहीं होंगे। उस तरीके के इंजन को हम carnot engine कहते हैं।
और ऐसा इंजन की इफिशियंसी ज़्यादा होती है, सेवेंटी परसेंट तक हो सकती है। तो अगर हम टेम्परेचर को ना चेंज, आप देखिए ये पॉसिबल ही नहीं है कि टेम्परेचर ना चेंज हो। ये हीट को रिजेक्ट करेगा तो सिंक को हीट मिलेगा तो सिंक का टेम्परेचर चेंज होगा ही होगा, ये हीट को देगा तो इसका भी टेम्परेचर चेंज होगा। तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि टेम्परेचर ना चेंज हो, लेकिन हम लोग पॉसिबल करेंगे। कार्नोट एक साइंटिस्ट थे, 1824 में इन्होंने एक ऐसा इंजन बनाया, मतलब ऐसे इंजन की कल्पना की, आप कह सकते हैं बताया जिसके बारे में, जिसकी इफिशियंसी मैक्सिमम होती है। और ऐसा इंजन जो होता है वो टू टेम्परेचर के लिमिट में काम करता है, पहला टी वन दूसरा टी टू, फिक्स टेम्परेचर होता है। अब इसको और ज़्यादा समझते हैं डिटेल में carnot engine को। तो carnot engine का फिगर आप यहाँ पे देखें, सबसे पहले इसके फिगर को आप देखिए, फिगर को आप यहाँ पे देखिए और इसको एनालाइज करिए। तो carnot engine में सोर्स होता है, सिंक होता है, और ये हमारा जो है वर्किंग सब्सटेंस है। इतनी चीज़ें इसको समझते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले सोर्स को समझिए, इसका सोर्स इसके सोर्स में फर्क है, इसके सिंक इसके सिंक में फर्क है। ये हमारा एक heat engine है, carnot engine का कुछ अलग होगा, तो इसको समझिए, जरूरी है ये। तो इसका सोर्स ऑफ हीट कैसा होगा carnot engine का, इसका सोर्स जो होगा वो हायर टेम्परेचर पे होगा, सबका हायर टेम्परेचर पे होता है भाई सारे इंजन का, तो इसका टी वन हम मान लेते हैं हायर टेम्परेचर पे। अब यहाँ पे जो सोर्स होगा वो इन्फिनिट थर्मल कैपेसिटी रखेगा, इन्फिनिट हीट कैपेसिटी रखेगा। मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि जैसे आपको पता है Q is equal to होता है C delta T, C होता है हीट कैपेसिटी। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं C is equal to Q by delta T। और अगर टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा है तो क्या हो जाएगा, ये इनफाइनाइट हो जाएगा। डेल्टा टी अगर जीरो है तो हमारा C जो होगा वो इनफाइनाइट हो जाएगा। ये तो इनफाइनाइट का मतलब यही है कि जब हीट कैपेसिटी इनफाइनाइट हो तो इसका मतलब यही है कि टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, चाहे जितना हीट आप इसको, चाहे जितना हीट को ये दे, इसका टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। ये होता है इनफाइनाइट हीट कैपेसिटी का मतलब। तो इस यहाँ पे आपको समझ में आया सोर्स कैसा होता है, हीट कैपेसिटी इसका इनफाइनाइट होता है, हायर टेम्परेचर टी वन पे होता है जो कि फिक्स रहेगा, टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, और चाहे जितना हीट दे, अब चाहे जितना हीट दे इसका टेम्परेचर नहीं चेंज होगा, तो इसका मतलब इसकी हीट कैपेसिटी कैसी है, इनफाइनाइट है। तो ये समझ में आया सोर्स, ये सोर्स के बारे में मैंने लिखा भी है। अब सिंक ऑफ हीट को समझते हैं, इसका सिंक कैसा होता है, ये टी वन ही रहेगा। तो आम इंजन जो आम heat engine होता है उससे ये अलग होता है carnot engine. सिंक कैसा होता है, इसको हम लोग लोअर टेम्परेचर टी टू पे रखते हैं, ठीक है। इसकी इनफाइनाइट हीट कैपेसिटी होती है, ठीक है। मतलब ये है कि सिंक का काम क्या होता है, हीट को लेना। सोर्स हीट देता है, वर्किंग सब्सटेंस काम करता है और वर्किंग सब्सटेंस हीट को रिजेक्ट करता है, तो हमें सिंक को मिलता है। तो सिंक भी जो है वो जितना भी हीट को ले सकता है, इसका टेम्परेचर नहीं चेंज होगा। अगर ये भी इनफाइनाइट हीट कैपेसिटी रखता है तो any amount of heat can be given to it, मतलब सिंक को बिना चेंज किए टेम्परेचर इसको दिया सकता है। तो ये भी आपने जाना सिंक के बारे में, तो इन दोनों को अच्छे से दिमाग में बसा लीजिए। वर्किंग सब्सटेंस क्या होता है, वर्किंग सब्सटेंस देखिए ये सिलेंडर पिस्टन आपको पता है। अब इसमें हम लोग गैस लेते हैं जो कि होती है आइडियल गैस। कौन सी गैस होती है, आइडियल गैस। आइडियल काम कराना है तो आइडियल गैस ही होगी, क्योंकि ये एक्चुअल में ऐसा रिजल्ट पॉसिबल नहीं होता, तो इसीलिए ये आइडियल गैस है, तो इसीलिए आइडियल गैस लेते हैं वर्किंग सब्सटेंस में।
अब देखिए इसका जो सिलेंडर होता है वो इधर से इधर से कैसा होता है, इंसुलेटेड होता है, नॉन कंडक्टिंग होता है, मतलब हीट ना इधर से इधर जाएगी ना इधर से इधर, हीट नहीं फ्लो होगी। ऐसा हम लोग सिलेंडर बनाएंगे, नीचे से केवल फ्लो हो सकती है, इधर इधर से नहीं हो सकती। और बात करें इसकी पिस्टन की, जो ऊपर या नीचे जाता है, ऊपर या नीचे जाता है तब काम होता है। तो पिस्टन ऊपर या नीचे जाता है तो पिस्टन को भी नॉन कंडक्टिंग बनाते हैं, मतलब पिस्टन से हीट ना अंदर आ सकती है ना बाहर जा सकती है, केवल नीचे से हीट अंदर या बाहर जा सकती है। तो ये सिलेंडर के बारे में भी आपने जाना। सिलेंडर में कैसी गैस भरी होती है आपको पता ही है, आइडियल गैस। अब ये जो पिस्टन होता है इसके बारे में जानिए। पिस्टन जो होता है फ्रिक्शनलेस होता है और ये भी नॉन कंडक्टिंग होता है, मतलब इससे भी हीट नहीं फ्लो होगी। तो ये चीज़ आप जान चुके हैं। अब जानते हैं हम लोग इस इंसुलेटिंग पैड को जो यहाँ नीचे रखा हुआ है। इंसुलेटिंग पैड हम एक लेते हैं जिसमें मतलब इंसुलेटिंग पैड ऐसा पैड होता है जिसमें हीट नहीं फ्लो हो सकती, इंसुलेटर भाई आपको पता है। तो अगर हम इस अपने सिलेंडर को यहाँ पे रख दें तो ये नीचे से भी कैसा हो जाएगा, आइसोलेट हो जाएगा। तो अब यानी कि कहीं से भी हीट नहीं आएगी सिस्टम में, ना हीट बाहर जाएगी ना अंदर आएगी। तो एक तरीके से ये एडियाबैटिक सिस्टम बनता है, जो कि जरूरी होता है carnot engine में कराना। carnot engine में ये एक प्रोसेस, ये एक स्टेप कराना जरूरी होता है बीच में कि हमारा हीट जो है वो नीचे से भी ना फ्लो हो। तो इसीलिए हम लोग एक इंसुलेटिंग पैड की जरूरत हमें पड़ती है, इसको भी हम लोग लेते हैं, जो कि हमें क्या कर देता है, आइसोलेट कर देता है सिस्टम को कि हीट अब नीचे से भी नहीं जा सकती अंदर, ना बाहर आ सकती है। तो ये चीज़ आपने जाना इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में क्या होता है। अब लोग, अब हम लोग क्या करते हैं, मान लेते हैं कि हम लोग आइडियल गैस ले रहे हैं सिलेंडर में, जिसका इनिशियल, इनिशियल जो है वो पी वन है, वी वन है और टी वन है। मतलब अभी जो स्टेट है इसका प्रेशर पी वन है, वॉल्यूम वी वन है, टेम्परेचर टी वन है, ये हमने माना है। आगे देखते हैं क्या होगा। तो आगे देखने के लिए मैं आपको बता दूं कि ये चार स्टेप में होता है। कितने स्टेप में होता है? चार स्टेप में परफॉर्म करता है carnot engine. एक साइकिल को कंप्लीट करने में चार, चार स्टेप लगते हैं। देखिए साइकिल किसको कहते हैं, वर्क कैसे होता है, सबसे पहले देखिए पिस्टन ऊपर गया फिर नीचे आया, तो चक्का आपका चलता है और मतलब गाड़ी चलती है, इस तरीके से होता है। पिस्टन ऊपर गया नीचे आया, तो ऊपर गया नीचे आया, इसको हम एक साइकिल कहेंगे। क्या कहेंगे? वन साइकिल। तो वन साइकिल जो इंजन परफॉर्म करता है एक साइकिल में, तो उसको, उसी को हम लोग कहते हैं एक साइकिल। तो carnot engine में जो एक साइकिल होता है उसको हम लोग carnot cycle कहेंगे। ये आपको समझ में आ गया carnot cycle क्या होता है, पिस्टन ऊपर गया नीचे आया, तो एक carnot cycle होता है। अब एक carnot cycle में क्या होता है, जैसे कि इंजन ये पिस्टन ऊपर गया नीचे आया, तो इसमें आप सोचिए दिमाग लगाइए क्या हो रहा है, ऊपर जा रहा है नीचे आ रहा है तो क्या हो रहा है, पहले गैस एक्सपैंड हो रही है, ठीक है, फिर जब नीचे आ रहा है तो गैस कंप्रेस हो रही है। दो चीजें हो रही हैं यहाँ पे, कितनी चीजें हो रही हैं, दो चीजें। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये चार स्टेप में होगा, दो स्टेप में एक्सपैंड होगा गैस और दो स्टेप में कंप्रेस होगा गैस। इसी तरीके से एक साइकिल पूरा होगा। तो दो स्टेप में कौन से, एक आइसोथर्मल एक्सपेंशन होगा, एक एडियाबैटिक एक्सपेंशन होगा, मतलब ऊपर की तरफ जाएगा जब पिस्टन, और दूसरा होगा आइसोथर्मल कंप्रेशन और एडियाबैटिक, मतलब नीचे आएगा। तो ये एक साइकिल इस तरीके से होता है, चार स्टेप में होता है एक साइकिल। इसमें carnot engine में चार स्टेप में एक साइकिल कंप्लीट होता है। तो अब I hope आपको इतना समझ में आया होगा। आप समझते हैं चारों स्टेप को डिटेल में। तो सबसे पहला जो स्टेप है आइसोथर्मल एक्सपेंशन, ये कैसे होता है? आइसोथर्मल एक्सपेंशन, आइसोथर्मल का मतलब होता है कि टेम्परेचर कांस्टेंट रहना चाहिए, टेम्परेचर में चेंजेस नहीं आने चाहिए।
टी कांस्टेंट रहना चाहिए। तो हम क्या करते हैं स्टेप नंबर वन में आइसोथर्मल एक्सपेंशन कराने के लिए, मतलब गैस को एक्सपेंड कराना, वर्क कराने के लिए, तो क्या करते हैं हम इसको सोर्स पे रख देते हैं, अपने इस, अ, सिलेंडर को सोर्स पे रखते हैं। तो सोर्स पे रखते हैं तो क्या होता है, जब हम इसको सोर्स पे रखते हैं तो ये धीरे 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 पिस्टन ऊपर की तरफ जाता है, धीरे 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 एक्सपैंड होता है। भाई आइसोथर्मल एक्सपेंशन कराना ना, धीरे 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 एक्सपैंड होता है, लेकिन इसका टेम्परेचर नहीं चेंज होता है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग टेम्परेचर को फिक्स किया है, हमने सोर्स का टेम्परेचर कैसा कर दिया, फिक्स कर दिया है, इसीलिए इसका टेम्परेचर नहीं चेंज होता है, तो इसीलिए इसको आइसोथर्मल एक्सपेंशन कहते हैं। आई होप आपको क्लियर होगा कैसे फिक्स किया है भैया। बहुत ज़्यादा इसमें हम लोगों ने मेहनत किया है, बहुत ज़्यादा मेहनत का मतलब ये है कि इनफाइनाइट हीट कैपेसिटी का हमने ये लिया है सोर्स। तो आपको पता चला पहला स्टेप, पहला स्टेप क्या होता है कि हम लोग इसको सोर्स पे रखेंगे। सोर्स पे जैसे रखेंगे, सोर्स का काम है हीट देना, आपको पता है सोर्स हीट देता है वर्किंग सब्सटेंस को, हीट इसको भी देगा, देगा तो धीरे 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 ऊपर जाएगा, तो होगा आइसोथर्मल एक्सपेंशन। आइसोथर्मल एक्सपेंशन ही क्यों कहते हैं, टेम्परेचर इसमें फिक्स है, कांस्टेंट रहेगा टेम्परेचर। तो अब ये आपको पता चल गया स्टेप नंबर वन। अब इसकी वर्किंग और नोट समझते हैं पहले स्टेप की। Cylinder be placed on the source, source पे रखा, गैस भी अलाउड टू एक्सपेंड, गैस को एक्सपेंड करने दिया, स्लो होगा, धीरे धीरे होगा, धीरे धीरे होगा तभी तो हमारा बढ़िया से रिवर्सिबल हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा ना। तो धीरे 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 होगा एक्सपेंड। अब देखिए क्यू वन अमाउंट में हीट हमने दिया, सोर्स से कितना अमाउंट में हीट देते हैं क्यू वन, तो इसको भी हमने क्यू वन अमाउंट में हीट दिया, तो वर्क होगा, ऊपर की तरफ जाएगा, वर्क होगा। वर्क का फॉर्मूला होता है, देखिए अभी वॉल्यूम क्या था पहले स्टेट, पहले इनिशियल स्टेट में वॉल्यूम क्या था, वी वन था, लेकिन जब इस पर रखा तो वॉल्यूम बढ़ा, वी टू हो गया। तो इसीलिए वर्क का फॉर्मूला होता है P D V, D V मतलब चेंज इन वॉल्यूम, ऊपर गया तो वॉल्यूम में चेंज हो गया, तो प्रेशर और वॉल्यूम में चेंज का मल्टीप्लाई करेंगे तो वर्क निकलता है। तो पहले स्टेप में वर्क इस तरीके से निकालते हैं, पहले स्टेप के वर्क को हम लोग डब्ल्यू वन कहेंगे और डब्ल्यू वन जो होगा हीट के बराबर होगा, इसीलिए हमने क्यू वन बराबर डब्ल्यू वन लिखा है, क्योंकि हीट से ही वर्क हो रहा है। और यहाँ पे लिमिट हम लोग लेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे वी वन से वी टू, क्योंकि पहले वी वन था, अब वॉल्यूम बढ़ के वी टू हो गया, तो इसीलिए इस तरीके से। अब आइसोथर्मल एक्सपेंशन का हम लोग फॉर्मूला जानते हैं, इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा mu R T one log V two by V one. अब आप सोच रहे होंगे ये आप डायरेक्ट क्यों बता रहे हैं, डायरेक्ट हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि इसकी वीडियो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं आइसोथर्मल प्रोसेस की। अब यहाँ पे देखिए म्यू जो होता है आपका होता है नंबर ऑफ मोल्स, जैसे आपने पढ़ा है पीवी बराबर म्यू आर टी पढ़ा है ना, कुछ नहीं किया है, बस यही सब पुट किया है और कुछ नहीं। आप प्रीवियस वीडियो चेक कर सकते हैं, वैसे ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। वर्क डन आप यहाँ पे समझ सकते हैं, mu R T one log V two by V one ये आया है इंटीग्रेशन के बाद। तो पहला स्टेप क्लियर। अब बात करते हैं दूसरे स्टेप करना क्या है। पहले हमने सोर्स पे रखा, अब क्या करना है, अब हम क्या करेंगे कि सोर्स से उठा के ला के रख देंगे इंसुलेटिंग पैड पे। कहाँ पे ला के रख देंगे, इंसुलेटिंग पैड पे। तो अब इंसुलेटिंग पैड पे जो हमने ला के रख दिया, हमें सेकंड स्टेप कराना है ना एडियाबैटिक। तो जब हमने इंसुलेटिंग पैड पे ला के रख दिया अपने सिस्टम को, तो क्या होगा, अब नीचे से भी हीट नहीं जाएगी, पहले इधर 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 से हीट नहीं जा रही थी, आपको पता है, लेकिन नीचे से जा रही थी भाई, नीचे से जा रही थी। लेकिन अब जब इंसुलेटिंग पैड पे हम सिस्टम को रख देंगे तो सिस्टम कैसा हो जाएगा, इंसुलेटेड हो जाएगा हर तरफ से, मतलब अब कहीं से भी हीट अंदर नहीं जाएगी। तो अब हमारा सिस्टम जो होगा वो हीट को गेन नहीं कर पाएगा, सराउंडिंग से पहले हीट को गेन कर रहा था सोर्स से, समझिए बात को। अब हीट को जब हम इंसुलेटिंग पैड पे यहाँ से ला के यहाँ पे रख दिए तो अब ये हीट को नहीं गेन कर पाएगा। तो इस केस में क्या होगा, हीट को जब ये नहीं गेन कर पाएगा तो इसका टेम्परेचर फॉल होगा और गैस एक्सपेंड होगी, गैस एक्सपेंड होगी। भाई जब हमारा टेम्परेचर गिरता है तो गैस क्या होती है, एक्सपेंड होती है। यहाँ पे याद रखिएगा हीट हमारा क्या हो रहा है ना, सराउंडिंग, सराउंडिंग से हमें हीट नहीं मिल रहा है। सेकेंड स्टेप में यहाँ से आपने यहाँ ला के रखा तो अब हमारा इस पे क्या होगा, हीट पूरा हीट नहीं मिलेगा सराउंडिंग से, पहले मिल रहा था सोर्स से, अब नहीं मिलेगा। तो इस केस में टेम्परेचर गिरेगा, टेम्परेचर गिरेगा तो हमारा गैस थोड़ा सा एक्सपेंड होगा। जब भी टेम्परेचर गिरता है गैस का, गैस एक्सपेंड होती है। तो इस एक्सपेंशन को हम लोग एडियाबैटिक एक्सपेंशन कहेंगे। तो दो तरीके से हमारे पिस्टन ऊपर जाएंगे, एक आइसोथर्मल से थोड़ा ज़्यादा गया, एडियाबैटिक से थोड़ा सा और ज़्यादा जाएगा। The cylinder is now remove from the source and is placed on the perfect insulating pad. हम रखेंगे, गैस को हम अलाउ करेंगे। अब देखिए पहले स्टेप में हमारा वॉल्यूम we one से we to पे पहुंच गया था, अब we to से we three पे ले जाना है, तो अब we to से we three पे जाएगा और ऊपर जाएगा piston. Since the gas is thermally insulated from all side, हमें पता है कि हम साइड से इसको हीट नहीं गेन कर पाएगा सराउंडिंग से, टेम्परेचर ऑफ गैस फॉल हो जाएगा टी टू पे, पहले टी वन था अब टी टू हो जाएगा, टेम्परेचर गिर जाएगा। तो इस एक्सपेंशन को एडियाबैटिक कहेंगे। इसमें वर्क होगा, वर्क होता है पी डी वी, यहाँ लिमिट we to से we three हम लेंगे, इसको सॉल्व करेंगे adiabatic process की हेल्प से। Mu R, mu number of mole, R gas constant होता है, T two minus T one हमें मिलेगा, नीचे वन माइनस गामा मिलेगा। adiabatic process से आप इसकी भी आप derivation देख सकते हैं। यहाँ पे हमें वर्क समझना है मेन। तो ये आपने समझा स्टेप नंबर टू में वर्क डन डब्ल्यू टू हो रहा है। अब यहाँ पे हमने हीट, हीट नहीं दिया, इसीलिए यहाँ पे कोई हीट नहीं लिख रहे हैं। यहाँ पे क्यू वन हीट से वर्क हुआ, यहाँ पे बिना हीट के वर्क हो रहा है, तो इसलिए इसको डब्ल्यू टू लिख रहे हैं। क्लियर है। अब नंबर थ्री है आइसोथर्मल कंप्रेशन। पिस्टन ऊपर जा चुका है, अब नीचे लाने की बारी है, तब एक साइकिल कंप्लीट होगा, तब एक साइकिल आपका कंप्लीट होगा। तो आइसोथर्मल कंप्रेशन क्या है, हमने दो पहले सोर्स पर रखा, फिर इंसुलेटिंग पैड। अब हम इस सिस्टम को रखेंगे सिंक पे, जो कि लोअर टेम्परेचर टी टू पे। तो जब हम यहाँ पे रखेंगे सिंक को, ये क्या करता है, रिजेक्ट करता है। आपको पता है कि वर्किंग सब्सटेंस सिंक को हीट रिजेक्ट करता है। तो जब हम यहाँ पे इसको रखेंगे तो अब इसका बेस कंडक्टिंग है, तो ये क्या करेगा, सिंक को हीट रिजेक्ट करेगा, सिंक को हीट देगा। और सिंक कितना भी हीट एब्जॉर्ब करेगा इसका टेम्परेचर नहीं चेंज होने वाला। आपको पता है कि टेम्परेचर फिक्स ही रहेगा। तो अब क्या होगा, यहाँ पे ये जब हम सिस्टम को यहाँ पे रखेंगे तो क्या होगा, इसका टेम्परेचर नहीं चेंज होगा और ये हीट इसको देता रहेगा, देता रहेगा, सिंक को देता रहेगा, देता रहेगा। और जब हीट इसको देगा सिंक को, तो क्या होगा कि धीरे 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 पिस्टन नीचे आएगा, धीरे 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 पिस्टन क्या होगा, नीचे आएगा। इसको हम लोग कहेंगे आइसोथर्मल कंप्रेशन। आइसोथर्मल क्यों कहेंगे, टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा।
Cylinder is now removed from insulating pad and placed on the sink at temperature T2. Piston is moved slowly so that the gas is compressed until pressure and volume V4. देखिए यहाँ पे वॉल्यूम V3 था, अब यहाँ पे रखोगे तो आप V4 मिल जाएगा वॉल्यूम। तो ये थर्ड स्टेप है, इसका वर्क डन भी निकालते हैं थर्ड स्टेप का। देखिए जब पिस्टन नीचे आता है तो हम वर्क डन माइनस में लेते हैं, ये बात आप याद रखिएगा। तो अब देखिए यहाँ पे Q2 हीट भाई रिजेक्ट हो रही ना, इसको यहाँ पे रखेंगे तो Q2 हीट रिजेक्ट हो रही है, तो Q2 हीट रिजेक्ट होने से वर्क डन हो रहा है, वर्क डन हो रहा है, नीचे की तरफ आ रहा है ना, Q इस पे रखेंगे तो Q2 हीट रिजेक्ट होगा, इसको देगा हीट और वर्क डन W3 होगा। इसका इंटीग्रेशन का लिमिट V3 से V4 minus P D V, minus में लेंगे, नीचे की तरफ आ रहा है, सॉल्व करेंगे तो minus mu R T two log V four by V three मिलेगा हमें। ये अगर आप प्लस में लिखना चाहते हैं तो इसको we three को ऊपर भेज दीजिए, वी फोर को नीचे, तो ये प्लस आ जाएगा, लॉग की प्रॉपर्टी होती है। तो ये थर्ड स्टेप भी समझ में आया कंप्रेशन, लेकिन अभी पूरी तरीके से लाना है हमें। अभी तो हमारा ये कहाँ पे आया, वी फोर पे आया है ना, वी वन से वी टू, वी वन से वी टू, वी टू से वी थ्री, वी थ्री से वी फोर। अब चौथा स्टेप है एडियाबैटिक कंप्रेशन। अब हम क्या करेंगे, सिंक से उठा के फिर यहाँ पे रख देंगे इंसुलेटिंग पैड पे। तो जब हम सिंक से फिर यहाँ पे रखेंगे तो अब ये क्या होगा, हमारा सिस्टम हीट रिजेक्ट नहीं कर पाएगा। पहले ये रिजेक्ट कर रहा था, अब हीट नहीं रिजेक्ट कर पाएगा। तो हीट नहीं रिजेक्ट कर पाएगा तो क्या होगा, हीट नहीं रिजेक्ट कर पाएगा तो क्या होगा, इसका टेम्परेचर क्या होगा, बढ़ जाएगा। टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो हमारा जो पिस्टन होगा नीचे की तरफ आएगा, नीचे की तरफ आएगा, कंप्रेस होगा, थोड़ा सा होगा, थोड़ा सा ही कंप्रेशन होता है, ज़्यादा नहीं होता है, तो थोड़ा सा कंप्रेशन होगा। तो इस तरीके से हमारा सिस्टम जो था जैसे था वैसे ही हो गया। तो हमारा एक साइकिल कंप्लीट हो गया। वर्क डन निकालते हैं इसका, इसका मैं आपको फिगर दिखा देता हूँ तब मजा आएगा। देखिए ये पहले क्या था, पी वन वी वन, तो गैस एक्सपैंड हो गई आइसोथर्मल से, आइसोथर्मल से एक्सपैंड हो गई तो वी टू वॉल्यूम पहुंच गया। देखिए वॉल्यूम इस तरफ है, वॉल्यूम बढ़ रहा है ना, वॉल्यूम इस तरफ ऐसे ऐसे जब यहाँ पे इधर की तरफ जा रहे हैं तो वॉल्यूम बढ़ रहा है। फिर उसके बाद एडियाबैटिक एक्सपेंशन होगा, वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ेगा, वॉल्यूम थोड़ा सा वी थ्री हो गया। फिर उसके बाद कंप्रेशन कराएंगे तो वॉल्यूम घट के वी फोर हो जाएगा। फिर और कंप्रेशन कराएंगे वी वन आ जाएगा, मतलब एक साइकिल जैसे कराया तो वैसे ही स्टेज पे आ गया, पुराने स्टेज पे। इस तरीके से वर्क कराया जाता है carnot को, carnot engine को। तो यहाँ पे डब्ल्यू फोर को भी निकालते हैं, ये वी फोर से वी वन होगा, हमें पता है वी फोर से वी वन पे जा रहे हैं ना। देखिए ये कंप्रेशन है एडियाबैटिक, वी फोर से वी वन पे जा रहे हैं, तो माइनस होगा क्योंकि भाई कंप्रेशन ही तो हो रहा है। तो इसको सॉल्व करेंगे minus mu R T two minus T one, minus में ही लेंगे। तो ये हमने निकाल लिया। अब हम निकालना चाहते हैं कि इंजन का टोटल काम कितना हो रहा है। ये तो स्टेप बाय स्टेप काम निकाला हमने, टोटल काम क्या होगा। तो टोटल हम जानते हैं कि वर्क डन बराबर होगा, चारों स्टेप का आप जोड़ दीजिए, W one plus W two plus W three plus W four, सभी को जोड़ दीजिए। तो हमने क्या किया, लिख दिया सभी को और जोड़ने जा रहे हैं, डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू, यहाँ पे डब्ल्यू थ्री जो माइनस में होगा क्योंकि यहाँ माइनस में आ रहा है तो इसलिए माइनस, डब्ल्यू फोर भी माइनस में होगा, माइनस में आ रहा है, कंप्रेशन हो रहा है ना। W one plus W two minus W three, W four जो है वो डब्ल्यू टू के बराबर हम लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं, देख सकते हैं आप यहाँ पे।
ये है डब्ल्यू टू, ये है डब्ल्यू वन, ये डब्ल्यू फोर सॉरी। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोनों का मैग्नीट्यूड तो सेम है, बस केवल प्लस माइनस का अंतर है, तो इसीलिए यहाँ पे हम लिख देंगे। तो इसीलिए डब्ल्यू टू यहाँ पे और यहाँ पे भी डब्ल्यू टू, सिंपल है, लिख दिया डब्ल्यू टू। या फिर आप इसको डब्ल्यू फोर ही लिखा रहने दें, एक तरीके से डब्ल्यू फोर ही लिखा रहने दें, ऐसे इसको ना चेंज करें, डब्ल्यू फोर ही रहने दें, मतलब इसको माइनस में मत बदलिए, डब्ल्यू फोर की जगह पे आप माइनस डब्ल्यू टू लिख सकते हैं। तो इस तरीके से ये और ये कैंसिल हो जाएगा, तो टोटल वर्क डन कितना आ जाएगा, W one minus W three. ये वर्क डन होगा आपके इंजन का। तो यहाँ पे आप जानते हैं डब्ल्यू वन जो है mu R T one log V two by V one है, कैसे आपको निकाला है ना आपने ये, और डब्ल्यू थ्री जो है आपने, आपने ये भी निकाला है डब्ल्यू थ्री कितना होगा, और डब्ल्यू थ्री जो आपने निकाला है, डब्ल्यू थ्री जो आपने निकाला है वो आपको मैं बता देता हूँ, mu R T two log V four by V three, ये आपने निकाला है डब्ल्यू थ्री। इस तरीके से आपने निकाला है और इस तरीके से हम वर्क डन निकालेंगे। तो ये है वर्क डन आपका carnot engine का, इसको आप याद रखिएगा और सॉल्व भी करिएगा। तो ये है carnot engine का वर्क डन। यहाँ पे देखिए आप डब्ल्यू जो आप ढूंढ रहे थे डब्ल्यू थ्री, ये आपका लिखा हुआ है ऊपर। ये वाला फॉर्मूला अगर लेंगे तो माइनस रहेगा, अगर नीचे वाला लेंगे तो प्लस आ जाएगा। तो हम V four by V three लिख रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। अब हम लोग निकालना चाहते हैं इफिशियंसी, कि इंजन की इफिशियंसी हमने जान ली सेवेंटी परसेंट, मैंने जैसा कि आपको शुरुआत में बताया ये जान ली। तो इसके फॉर्मूले को भी तो ड्राइव करेंगे, कैसे इसका अलग से फॉर्मूला होगा इसको देखेंगे, तो उसी को चलिए करते हैं। व्हाट इज़ एफिशिएंसी, हमें पता है एफिशिएंसी ईटा होता है और हम लोग उसको one minus Q two by Q one से लिखते हैं, इस तरीके से हम लोग लिखते हैं। तो ईटा इज इक्वल टू होता है one minus Q two by Q one. Q two और क्यू वन की वैल्यू क्या है आपको पता होनी चाहिए, तो हमें तो पता है क्यू टू और क्यू वन की वैल्यू क्या है। क्यू वन की वैल्यू डब्ल्यू वन है और क्यू टू की वैल्यू डब्ल्यू थ्री है, तो क्यू टू की वैल्यू हम ऊपर रखेंगे डब्ल्यू थ्री जैसा कि हमें पता है, और क्यू वन की वैल्यू क्या है हमारी डब्ल्यू वन है, ये हम लिख सकते हैं। तो ईटा इज इक्वल टू हो जाएगा वन माइनस, यहाँ पे डब्ल्यू, डब्ल्यू थ्री की वैल्यू मैं यहाँ पे पुट करना चाहूँगा, तो ये वाला मैं रखूँगा प्लस वाला, तो म्यू आर टी टू और log V three by V four, log V three by V four, इस तरीके से हम लोग पुट करेंगे। और नीचे हम लोग डब्ल्यू वन की वैल्यू रखेंगे, ये वी फोर लिखा हुआ है, ध्यान से देखिएगा। नीचे भी हो जाएगा म्यू आर और यहाँ पे टी वन होगा और लॉग यहाँ पे V two by V one होगा, इस तरीके से हम रखेंगे। अब यहाँ पे जो म्यू आर है कांस्टेंट कट जाएगा, पूरा कैंसिल हो जाएगा, eta is equal to one minus T two by T one into यहाँ पे ऊपर में जो रहेगा log V three by V four रहेगा और नीचे में रहेगा log V two by V one, ये रहेगा V two by V one, ये रहेगा आपका। क्लियर है। अभी इसको हमें सॉल्व करना है तो इसके लिए हमें कुछ अलग से करना पड़ेगा, तभी ये सॉल्व होगा। तो क्या अलग से करना पड़ेगा, हम यूज़ करेंगे एडियाबैटिक रिलेशन, क्योंकि दो adiabatic process हो रहे हैं ना, तो इसीलिए एडियाबैटिक रिलेशन का यूज़ करेंगे। एडियाबैटिक रिलेशन, adiabatic relation क्या होता है आपको पता होना चाहिए, P one V one to the power gamma is equal to P two V two to the power gamma, इस तरीके से एडियाबैटिक रिलेशन होता है। ठीक उसी तरह इसके आप लिख सकते हैं T one V one to the power gamma is equal to T two V two to the power gamma, ये होता है। तो हम लोग नीचे वाला ये रिलेशन यूज़ करेंगे, एडियाबैटिक रिलेशन जिसको हम कहते हैं। तो यहाँ पे इसी को तभी सॉल्व कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं कर पाएंगे। तो कौन कौन से adiabatic process हो रहे हैं, दो प्रोसेस हो रहे हैं, उसको देख के करेंगे, समझ के करेंगे अच्छे से। तो आप देखिए, आप समझिए यहाँ पे। तो सबसे पहला है जो हमारा यहाँ से टी वन से ये एक adiabatic process है, ये पहले देखिए आइसोथर्मल हुआ, फिर एडियाबैटिक, फिर आइसोथर्मल, फिर एडियाबैटिक। तो ये एडियाबैटिक हो रहा है। एडियाबैटिक में क्या हो रहा है, टी वन से टी टू टेम्परेचर चेंज हो रहा है और वॉल्यूम हमारा we to से we three हो रहा है। तो हम क्या लिखेंगे, T one V two to the power gamma is equal to T two V three to the power gamma, ये बनेगा। देखिए T one V two the power gamma is equal to T two V three power gamma, ये यूज़ कर रहे हैं, यही रिलेशन क्लियर है। फिर उसके बाद थोड़ा सा और सॉल्व करते हैं इसको। तो इसको और कैसे लिख सकते हैं हम, इसको हम लिखेंगे V two to the power gamma and V three to the power gamma is equal to T two by T one, ऐसा लिखेंगे। तो V two by V three to the power gamma, gamma लिख सकते हैं। और इसको हम लोग क्या लिखेंगे, V two the power V, V three to the power gamma हम लिखेंगे। यहाँ पे गामा नहीं लिख सकते हम, गामा क्यों नहीं लिख सकते, क्योंकि यहाँ पे देखिए क्या होगा, गामा माइनस वन होगा। क्या होगा, गामा माइनस वन, सॉरी यहाँ पे गामा माइनस वन होता है, ये रिलेशन मुझे याद नहीं था थोड़ा सा। ये गामा माइनस वन इस केस में होगा, इस केस में गामा होगा। तो इसका आप खास ख्याल रखिएगा रिलेशन का, थोड़ा सा ट्रिकी है। अच्छा, आप इसको ड्राइव भी कर सकते हैं, कैसे, P V is equal to R T formula, mu R T, ये सब जानते हैं फार्मूला, इसी को यूज़ करके ड्राइव भी कर सकते हैं, कोई ज़्यादा टफ नहीं, बस रिलेशन को याद कर लीजिए तो भी हो जाएगा। तो यहाँ gamma minus one and gamma minus one, तो यहाँ पे गामा माइनस वन, यही रिलेशन का यूज़ करेंगे। कैसे यूज़ कर रहे हैं भाई, आपको बताया गया है यहाँ पे टी वन और टी टू के बीच में हो रहा है adiabatic process और we to से we three हो रहा है चेंज। तो अब यहाँ पे T two by T one रखेंगे, ध्यान से समझिएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा V two by V three, इसको इधर भेज देंगे तो क्या हो जाएगा T two by T one to the power gamma minus one by gamma minus one, power को इधर भेज देंगे तो वन बाई गामा माइनस वन ये हो जाएगा। फिर और इसको हम कह देते हैं इक्वेशन वन। फिर सॉल्व करते हैं, एक adiabatic process और हो रहा है, अब की बार टेम्परेचर क्या हो रहा है, टी टू से टी वन ये हो रहा है। तो हम लिखेंगे टी टू और वॉल्यूम we four से, तो V four to the power gamma minus one होगा, और टी वन और वॉल्यूम क्या हो रहा है we one, तो V one to the power gamma minus one होगा। फिर इसको सॉल्व करते हैं तो हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग लिखेंगे we one और यहाँ पे we four को इधर ले जाएंगे तो V one by V four to the power gamma minus one हो जाएगा, और इसको हम लोग क्या लिखेंगे T two by T one, बहुत ही ईजी है। तो V one by V four to the power, देखिए इसको हमने इधर ले गए और इसको इधर ले गए, तो आप चाहे जैसा लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। T two by T one to the power one by gamma minus one. तो इक्वेशन वन और टू को हम सॉल्व करेंगे तो ये और ये जब बराबर हैं तो ये और ये भी बराबर होगा। तो from one and two we can write, from one and two we can write क्या लिख सकते हैं हम, हम लिख सकते हैं V two by V three is equal to V one by V four लिख सकते हैं भाई, बिल्कुल लिख सकते हैं। इसको इधर लाइए तो V two by V one को हम इधर ले आ रहे हैं, वी थ्री को यहाँ भेज दे रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये रिलेशन हम थ्री कर देते हैं, इसी का यूज़ करेंगे हम लोग इसमें। तो इसमें हम यूज़ करेंगे तो V three by V four के यहाँ पे V two by V one जैसे ही पुट करेंगे ये और ये कैंसिल हो जाएगा, तो ईटा इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, one minus T two by T one. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे समझना क्या होता है carnot engine. इस रिलेशन से हम carnot engine समझेंगे। तो ये आपको क्लियर है, यहाँ पे पुट करोगे तो आप कैंसिल हो जाएगा, केवल T two by T one बचेगा। तो इफिशियंसी ये फॉर्मूला होगा, ये सबके लिए नहीं होगा, only for carnot engine, carnot engine के लिए ये फॉर्मूला होगा। व्हाट ये फॉर्मूला क्या बताता है हमें? ये फॉर्मूला हमें ये बताता है कि जो आपका carnot engine होगा, मैं आपको फिगर दिखाता हूँ, ये जो आपका carnot engine होगा वो केवल और केवल टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा, टी वन और टी टू पे, ना वर्किंग सब्सटेंस पे डिपेंड करेगा ना अदर किसी चीज़ पे, केवल टेम्परेचर पे ही डिपेंड करता है जो कि फिक्स होता है। तो इसीलिए इसकी इफिशियंसी मैक्सिमम होती है carnot engine की, ये बात आप याद रखिएगा। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छे से क्लियर होगा, आप इसको बार बार प्रैक्टिस करें ताकि क्लियर हो। कोई भी डाउट हो कमेंट करके जरूर पूछें। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.